आल राइट सो गाईज वाटसेप एबरीबडी गाईज मैं आज आपको ताज महल के बारे में एक अमेजिंग फैक्ट बताने वाला हूँ तो आगे बने से बहले बने भाई का नाम भी जान लिजे माई नीम इस हैदर मुस्तुफा एंड यू और वाचिंग ट्रॉस्टिंग चैनल हम मॉटिवेशन हैदर मुस्तुफा तो गाईज क्या आपने कभी सोचा है ताज महल बिना सीमेंट के कैसे बना जैसे की गाईज हम सभी जानते हैं कि सीमेंट को 1824 में बिर्टिश बिल्डर जोजफ के दौरा बनवा कर तयार किया गया लेकिन अगर बात ताज महल की की जाए तो ताज महल को सन 1631 से 1648 के बीच बना कर तयार किया गया जबकि सीमेंट जैसे कोई चीज नहीं थी सो काईज फॉर यू काईन इंफॉरमेशन मैं आपको बता देता हूँ उस वक्त पत्थर को चिपकाने के लिए गुर्ड बताशे उड़त की डाल देई आदी चीजों को मिक्स करके चुने के पानी में मिलाया जाता था और इसे एक जिन्हें मिलाकर एक मैटीरियल तयार होता था जो आज प्रेजेंट में इस्टेमाल होने वाले सीमेंट से कई गुना ज्यादा मजबूत है और अमेजिंग बात ये है कि इस मैटीरियल को तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा ताकत का इसमाल करना पड़ता है और इसे तोड़ना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन है जानकर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्षिन में बताना बिलकुल भी मत भूलेगा आपको बिलकुल टाइम पर मिल जाए